महाशिवरात्रि की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। आज मैं हमारे लक्ष्मी नारायण जी का श्रृंगार शिव पार्वती स्वरूप में कर रही हूँ, तो आप ज़रूर से बताइए कि उनका श्रृंगार कैसे हुआ है और कैसा लगा आपको। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और फैमिली और फ्रेंड वीडियो ज़रूर से शेयर करें। तो यहाँ पर ये पोशाक मैंने अपने हाथों से ही बनाई है और इनको पहना दी है और नीचे मैंने धोती नहीं पहनाई है क्योंकि हमारे mahadev जी मृग छाल का इस तरह से पहनते हैं और ऊपर मैंने उनको इस तरह से पहना दी है। अब माला जो ये आर्टिफिशियल रुद्राक्ष है जो कि भगवान जी के ज्वेलरी जहाँ कुंदन वगैरह मिलते हैं मुझे लेकर आते हैं वहाँ पर ये मालाएँ मिल जाती हैं और जहाँ ज्वेलरी मिलती है इनकी वहाँ पर भी ये मिल जाती हैं मालाएँ। ये करीबन मेरे पास एक साल से रखी हुई थी, मैं यूज़ नहीं कर पाई थी, लेकिन आज इनका श्रृंगार था, जब इनको श्रृंगार अपना करवाना था तो ये काम आ गई हैं। तो मैंने इनके कमर पर माला को लपेट कर बांध दिया है और गले में भी इस तरह से हार पहनाया है। कानों में रुद्राक्ष के इयररिंग्स धारण करवाए हैं जो कि मैं ग्लू टैक जो एक आता है वो उसी से मैं ज्वेलरी जो चिपकानी होती है वो उनको इसी से चिपकाती हूँ। तो इस तरह से मैंने उनको कानों में पहना दिया है। कानों में पहनाने के बाद में मैं गले में हाँ इसी तरह से रुद्राक्ष की माला पहना रही हूँ और यहाँ पर इनके हाथों में मैं कंगन पहनाऊंगी। तो आ, मेरे पास चार ही कंगन थे और इसलिए आ, मैं दो बड़े वाले हाथों में पहना देती हूँ और नीचे वाले हाथों में दूसरे कंगन पहना दूँगी क्योंकि ऐसा सही लगेगा। और जो दूसरे कंगन हैं वो ग्रीन, वाइट और रेड में है, बहुत ही अच्छा लुक आएगा उसका भी। तो इस तरह से ये रुद्राक्ष वाले कंगन चार हाथ, दो हाथों में पहना दूंगी और दो हाथों में दूसरे कंगन में पहना दूंगी। तो यहाँ पर देखिए हमारे mahadev जी अच्छे से तैयार हो रहे हैं। उनके पाँव में वही मैंने पहना दी है। मेन यहाँ पर पार्ट आता है उनके बालों को सेट करना। बहुत टाइम लगा था लेकिन सेट हो गए थे। देखिए किस किस तरह से मैं एडजस्ट कर रही हूँ। पहले मैंने वो बाल लगाए, फिर मैंने चोटी को ऐसे लगाने की कोशिश करी लेकिन नहीं सेट हुए। उसके बाद में मैंने दूसरा तरीका सोचा और उसको सेट करने का बहुत तरीके अपना अपना कर उनकी मैंने चोटी सेट करी, तब जाकर उनके बाल सेट हुए हैं। ये देखिए अब मैं उनके बालों में रुद्राक्ष की इस तरह से लगा रही हूँ और इनका तलक तिलक मैं बना बनाया काफ़ी टाइम पहले लेकर आ गई थी, वो मैंने लगा दिया है और उनको डमरू हाथों में धारण करवा दिया है और दूसरे हाथ में मैंने त्रिशूल धारण करवा दिया है।
अगर हम देखते हैं तो महादेव जी के हाथ चार भुजा वाले हैं। एक हाथ में उन्होंने डमरू रख रखा है, दूसरे हाथ में कहीं कहीं फोटो वीडियो में दिखाई देगा कि उन शंख भी धारण करा हुआ होता है। वैसे महादेव जी को शंख से अभिषेक करवाना वर्जित है। और यहाँ पर देखिए मैंने उनको जो भी चीज़ें थी वो मैंने धारण करवा दी है। शिवरात्रि का उत्सव हम कहीं हर जगह लोगों को ये समझ में आता है उनका इस दिन शादी हुई थी, उनका शादी की सालगिरह थी, लेकिन ऐसा नहीं है। महाशिवरात्रि महादेव जी के जन्मदिन के पर्व पर हम मनाते हैं। जैसे इस दिन भगवान जी का शिवलिंग के स्वरूप में उनका अवतरण हुआ था, उनका ठोस रूप में अवतरण हुआ था, इसलिए शिवरात्रि मनाई जाती है। लेकिन हम बचपन से हमारे पूर्वज भी यही सुनते और करते आ रहे हैं कि शिवरात्रि के दिन शिव पार्वती जी का विवाह हुआ था, लेकिन शास्त्रों में कहीं भी प्रमाणित नहीं है कि शिवरात्रि के दिन शिव पार्वती जी का विवाह हुआ था। तो यहाँ पर देखिए मैंने माता पार्वती की जी के लिए वाइट कलर की पोशाक बनाई है, बहुत ही प्यारी है। और लाल कलर का दुपट्टा मैंने मैरून लाल कलर जैसा दुपट्टा रखा है। तो यहाँ पर माता पार्वती का भी श्रृंगार होगा, बहुत ही सुंदर सा। तो यहाँ पर कमरबंद मैंने धारण करवा दिया है और, और दुपट्टे के साथ आज मैं दुपट्टा एक साइड ही रखने वाली हूँ। और ये हार मैंने खुद अपने हाथों से बनाया है, रानी चोकर हार है ये, और बहुत ही प्यारा सा है। इसमें जो मोती हैं दूसरे ग्रीन और रेड वाइट है, ये पत्थर के बने हुए हैं। और ये लॉन्ग हार है। ये सारी ज्वेलरी नई मैंने बनाई है अपने हाथों से, बहुत ही प्यारी ज्वेलरी है और उनको मैं धारण करवाते जा रही हूँ। और मंगलसूत्र भी इसी के साथ धारण करवाऊंगी। और हमारी माता लक्ष्मी का श्रृंगार माता पार्वती के स्वरूप में हो रहा है। आपको कैसा लग रहा है ज़रूर से बताइएगा। मैं सोच रही थी कि इनका श्रृंगार एक दिन पहले करूं, लेकिन नहीं, इनको अपना श्रृंगार शिवरात्रि वाले दिन ही करवाना था। तो उस दिन मैंने इनका श्रृंगार दोपहर तक किया था। इनको मैंने अभिषेक करवाया जल से, कच्चे दूध से और दही से, और इसके बाद में मैंने इनका श्रृंगार कर रही हूँ। और श्रृंगार इनका शिवरात्रि वाले दिन ही मैंने किया। मेरा व्रत भी रखा हुआ था, उपवास था। और श्रृंगार करते करते है ना वो थोड़ा वीकनेस आ रही थी, लेकिन वो भगवान अपने आप से हमें शक्ति प्रदान करते हैं, भक्ति में शक्ति होती ही है। तो वो सारी चीज़ें थी। और सुबह मैंने अभिषेक किया और जो भी तैयारियां हुई, जल अभिषेक का वीडियो अलग से आएगा, वो ज़रूर से आप वॉच कीजिएगा, आपको उसमें बहुत ही अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर मैंने माता को मंगलसूत्र धारण करवा दिए हैं, बाल धारण करवा दिए हैं। अब मैं उनको माथे पर माथा पट्टी लगाऊंगी। इस बार माथा पट्टी कुछ अलग तरीके से लगाऊंगी जो कि बहुत ही प्यारी सी लगेगी। इयररिंग्स धारण करवाए हैं मैंने मरून कलर के। और श्रृंगार करने से मतलब आधा ही श्रृंगार हुआ है, लेकिन माता बहुत प्यारी लग रही है। तो यहाँ पर मैंने हल्का सा ग्लू टैक लगाया है और यहाँ पर मैं उनको जो लड़े वाली होती ना वो मैं गोल्डन वाली चैन पहनाऊंगी। और एकदम दुल्हन जैसे तैयार होती है ना वैसा इनका श्रृंगार बहुत ही प्यारा सा आने वाला है। मुझे आज के दिन माता रानी का भी श्रृंगार करना था, लेकिन नहीं मैंने क, मैं कर नहीं पाई। और मैंने अष्टमी के दिन ही इनका श्रृंगार करूंगी। वैसे माता पार्वती के स्वरूप ही हैं सारे, तो माता पार्वती का श्रृंगार हो रहा है। और माता पार्वती की सुबह भी अभिषेक हुआ, उनका श्रृंगार हुआ और इसी के साथ शाम को भी उनका ये अभिषेक और श्रृंगार होगा। अब मैंने उनको माथा पट्टी धारण करवाई है। मैंने वो जो जूड़ा पिन जो हम अपने सर में लगाते हैं वही जूड़ा पिन मैं लगाती हूँ और इससे अच्छे से सेट हो जाता है। और जूड़ा पिन हमें तिरछी लगानी होती, सीधी लगाएंगे तो उनके सर में लगेगी, तिरछी लगाने से बालों में जाती है। इसके बाद में मैंने नथ पहना दी है और ये कंगन मैंने खुद अपने हाथों से बनाए हैं। आठ कंगन बनाए हैं गोल्डन कलर के और मल्टी कलर के भी आठ कंगन बनाए थे मैंने, जो माता रानी के धारण करे हुए हैं। तो श्रृंगार बहुत प्यारा हुआ है माता का। और इसी के साथ मैंने चंद्रिका भी बनाई है रेड कलर के, वो भी बहुत प्यारी है। अब माता को मैं दुपट्टा धारण करवा दूंगी और उसके ऊपर मैं चंद्रिका लगा दूंगी। यहाँ पर माता को दुपट्टा धारण करवा दिया है। अब मैं चंद्रिका धारण करवा रही हूँ। बहुत ही प्यारी सी और सुंदर सी चंद्रिका बनी है। ये चंद्रिकाएं माता को हम पहनाते हैं। इसी के साथ हम yugaljodi जो हमारे कृष्ण भगवान या विष्णु भगवान जी हमारे पास हैं, तो उनके पटके में जब हम ये चंद्रिकाएं लगाते हैं तो बहुत सुंदर भी लगती हैं। तो यहाँ पर देखिए माता का श्रृंगार कंप्लीट हो गया है। बहुत प्यारी लग रही है माता। और मैं बीच में उनको थोड़ा छोटा सा कुंदन लगा रही हूँ तो पूरा लुक बहुत अच्छे से निखर कर आएगा। इसी के साथ दूसरे हाथ में मैं एक फूल धारण करवा दूंगी माता को और इनका श्रृंगार कंप्लीट हो गया। और कलीरे पहनाऊंगी। कलीरे के जो मोती थे ना वो काले हो गए थे, जो मैंने वो मोती निकाल कर दूसरे गोल्डन मोती लगाए हैं। कलीरे बहुत प्यारे हैं। तो श्रृंगार आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर से बताएं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब। और इसी के साथ इनका श्रृंगार हो गया है और मैंने इनको मंदिर में बिठा दिया है। श्रृंगार कंप्लीट हो गया है। आपको ये श्रृंगार कैसा लग रहा है मुझे ज़रूर से बताएं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय माता दी।